नालंदा विश्वविद्यालय। नालंदा के प्रसिद्ध विश्वविद्यालय की स्थापना पांचवी सदी में की गई। बोध गया से बासठ किलोमीटर और पटना के दक्षिण में 90 किलोमीटर पर संसार के सबसे पुराने विश्वविद्यालय के अवशेष हैं। अपने जीवन काल में बुद्ध ने कई बार इस विश्वविद्यालय को भेंट दी, परंतु बौद्ध शिक्षा का ये केंद्र उसके कई सालों बाद करीब पांचवी सदी से बारहवीं सदी में प्रसिद्ध हुआ। सातवीं सदी में चीन से हुआन संग यहाँ आकर रहा। उसने यहाँ की श्रेष्ठ शिक्षण पद्धति और यहाँ आचरण में लाई जाने वाली शुद्ध मठवासी जीवन शैली के बारे में बारीकी से लिखा है। साथ ही उसने इस प्राचीन विश्वविद्यालय का वातावरण और वास्तु रचना के बारे में विवरण दिया है।
निवासी व्यवस्था वाले इस संसार के पहले विश्वविद्यालय में 2000 शिक्षक और सारी दुनिया से आए दस हज़ार बौद्ध भिक्षु विद्यार्थी रहते थे। प्राचीन कुशन वास्तुशैली में बनाए गए मठों में आँगन के चारों ओर छोटे छोटे कमरे होते थे। गुप्त सम्राटों ने इन मठों को संरक्षण और आश्रय दिया। अशोक और हर्षवर्धन इनमें विख्यात सम्राट थे, जिन्होंने मंदिर, मठ और विहारों का निर्माण किया। हाल ही में किए गए उत्खनन से यहाँ की संरचना की विस्तृत जानकारी मिली है। सन उन्नीस सौ इक्यावन में यहाँ अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध शिक्षा केंद्र की स्थापना हुई।
यहाँ से पास ही बिहार शरीफ है, जहाँ मलिक इब्राहिम बाया के दरगाह में वार्षिक उर्स मनाया जाता है। छठ पूजा के लिए प्रसिद्ध सूर्य मंदिर यहाँ से दो किलोमीटर दूर बारा गाँव में है। इन प्राचीन अवशेषों के साथ ही यहाँ का नालंदा संग्रहालय और नव नालंदा महाविहार देखने लायक है।